नमस्कार मित्रों, मैं प्रशांत सिंह आपका अपने channel PK Singh pharma and spiritual video में हार्दिक स्वागत करता हूं। Pharmacy fresher and pharmaceutical industries का जो सीरीज़ मैंने स्टार्ट किया है उसमें आज हम लोग बात करेंगे interview preparation and process in pharmaceutical industry for pharmaceutical fresher. इस सीरीज़ के पहले दो वीडियो चैनल पे अपडेट है। पहला है how to prepare resume, second how to search और get job in pharmaceutical industry. तो जब हम interview के लिए तैयारी करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए, हमारे पास एक अच्छा रिज्यूमे होना चाहिए। ठीक है, रिज्यूमे को कैसे बनाना है उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो जो है वो चैनल पे अपडेट किया है, आप वहाँ जाके सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि रिज्यूमे में क्या चीज़ों को हमको रखना है और किन चीज़ों को हमको उसमें मेंशन नहीं करना है, क्या मेंशन करना है और क्या मेंशन नहीं करना है, वो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। दूसरा, रिज्यूमे प्रिपेयर करने के बाद हमको जॉब कैसे सर्च करनी है, किन चैनल्स के थ्रू हम लोग जॉब सर्च कर सकते हैं, उसका भी वीडियो ऑलरेडी चैनल पे उपलब्ध है, आप वहां जाके उसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। Pharmaceutical कंपनी में interview दो लेवल दो लेवल पर होता है। पहला होता है पहला एचआर लेवल होता है, दूसरा जो होता है वो हमारा टेक्निकल लेवल या फिर कोर लेवल होता है। जब हम किसी भी pharmaceutical कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो हमारा जो रिज्यूमे होता है वो सीधे जो है वो एचआर के पास जाता है। एचआर डिपार्टमेंट क्या करता है, एचआर डिपार्टमेंट हमारे रिज्यूमे को इवेल्युएट करता है, चेक करता है। अगर हमारा क्वालिफिकेशन और स्किल जॉब जो भी जॉब रिक्वायरमेंट है या फिर जो वैकेंसी है उससे मैच करता है तो क्या करेगा एचआर, उस रिज्यूमे को शॉर्टलिस्ट कर लेगा। ठीक है, ये process चलता रहता है, बहुत सारे कैंडिडेट बहुत सारे रिज्यूमे को शॉर्टलिस्ट करता है, उसके बाद वन बाई वन कॉल करता है। एचआर आपको कॉल करेगा, वो अपना परिचय देगा कि मैं एक्स वाई जेड कंपनी से बात कर रहा हूँ, आपने जिस जॉब के लिए अप्लाई किया था उसके लिए आपका रिज्यूमे जो है वो शॉर्टलिस्ट हुआ है और आपका इस डेट में interview शेड्यूल हुआ है, तो क्या आप इंटरेस्टेड हैं? यदि आप हाँ बोलेंगे, ठीक है, तो एचआर आपको एक फॉर्मल एक इन्फॉर्मेशन देगा या फिर आपको एक प्रॉपर मेल करेगा रिगार्डिंग द interview. वो आपको वो जिसमें कंपनी का नाम रहेगा, interview का डेट रहेगा, interview का टाइम रहेगा, कौन से प्लेस पे interview होगा, आपको उस प्लेस पे तय समय में, ठीक है, तय डेट पे, फिक्स डेट पे आपको पहुंच के रिपोर्ट करनी है। अब interview पर जाने से पहले हमें कुछ चीज़ों की तैयारी भी करनी पड़ती है। सबसे पहले तो क्या है कि हमको एक रिज्यूम की कॉपी लेके जानी है जो कि ऑलरेडी हम लोग प्रिपेयर कर चुके हैं। लेकिन जिस कंपनी में हम interview देने के लिए जा रहे हैं हमको उस कंपनी के बारे में जानकारी भी इकट्ठा करनी है। जानकारी इसलिए इकट्ठा करनी है क्योंकि हम interview देने जा रहे हैं, अगर इंटरव्यूअर ने हमसे कुछ कंपनी के बारे में पूछ लिया कि भाई आप हमारी कंपनी के बारे में क्या जानते हो, tell me something about company, तो वहाँ पे हम ब्लैंक ना रहें। तो अच्छा ये है कि जहाँ से हमको कॉल आई है उस कंपनी के बारे में हम पूरी जानकारी इकट्ठा करके जाएं, जैसे कंपनी कब इस्टेब्लिश हुई, ठीक है, कंपनी को कौन कौन से अवार्ड मिले हैं, इनके माइलस्टोन्स क्या हैं, उनका एमडी कौन है, उनका चेयरमैन कौन है, इनके कौन कहाँ कहाँ पे इनके प्लांट हैं, कंपनी किन किन सेगमेंट्स में डील करती है, कंपनी के चैम्पियन प्रोडक्ट कौन से हैं, ठीक है, और कौन कौन से सेक्टर में डील करती है, मतलब रेगुलेटेड या डोमेस्टिक मार्केट में डील करती है। और इन सब की जानकारी आपको कंपनी की वेबसाइट पे आसानी से मिल जाएगी। और दूसरा क्या है कि जब हम लोग interview देने के लिए जाएं तो क्या है, हमको फॉर्मल ड्रेस में जाना चाहिए, ठीक है, जीन्स में नहीं जाना चाहिए, टी शर्ट में नहीं जाना चाहिए, स्पोर्ट्स शू पहन के नहीं जाना चाहिए, प्रॉपर सेविंग करके जाना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप मेल हैं तो आप ऐसे कपड़े पहनिए जिसमें फूल पत्तियां ना हो, बहुत ज़्यादा रंग बिरंगा ना हो। कोशिश करिए कि आपके ड्रेस में दो से ज़्यादा कलर ना हो, ठीक है। अगर आपने और आपके जो शर्ट के बटन हैं वो गले तक बंद होने चाहिए, और अगर आपने टाई लगाई है तो ऊपर तक बटन बंद होना चाहिए। आपके कफ जो हैं वो लॉक होने चाहिए, शूज़ फॉर्मल होने चाहिए, शूज़ का कलर ब्लैक या ब्राउन होना चाहिए, ठीक है। फीमेल है तो आप दो या तीन, मैक्सिमम तीन कलर आपके ड्रेस में चलेगा, बट वो फॉर्मल रहना चाहिए। अब हम जब interview के लिए जाते हैं तो कभी भी हमारा जो interview है वो डायरेक्ट नहीं होता। Interview से पहले रिज्यूमे जो है वो रिसेप्शन पे आपको सबमिट करना पड़ता है। जब आप रिज्यूमे सबमिट कर देते हैं तो आपको वेट करने के लिए कहा जाता है। वेटिंग पीरियड में बहुत सारे लोग नर्वस हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, टेंशन में आ जाते हैं कि अरे यार क्या पूछेगा, सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, ठीक है। बट इस केस में आपको घबराना नहीं है, आप आराम से कॉन्फिडेंट रहिए, ठीक है। अगर आप नर्वस हो गए तो आपका जो interview है आप वहाँ परफॉर्म नहीं कर पाएंगे और आपका interview अच्छा नहीं होगा। इस समय आप वेटिंग के टाइम पे आप आराम से बैठिए। अगर आप नर्वस हो रहे हैं, आपको आप घबरा रहे हैं, तो सबसे अच्छा सोल्यूशन ये है कि आपके आसपास जो कैंडिडेट, जो और कैंडिडेट हैं interview के लिए आए हैं, आप उनसे बात कीजिए कि जैसे आप कहाँ से हैं, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। तो इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। इसके बाद जब आपका नंबर आएगा तो आपको interview के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। सबसे पहले जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा अंदर जाने के बाद, जो सबसे पहले पूछा जाएगा, tell me something about yourself, या फिर गिव your introduction, या इंट्रोड्यूस yourself. तो ये तीनों क्वेश्चन जो हैं एक ही हैं, बट ये डिफरेंट डिफरेंट वे से इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है।
तो इसमें क्या करना है, आपको अच्छे से अपना इंट्रोडक्शन प्रिपेयर करके जाना है, ठीक है, कि आपको अपने बारे में इंटरव्यूअर को कैसे बताना है और अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस करना है, ठीक है। इसकी प्रिपरेशन ऑलरेडी आप इंग्लिश में करके जाएं, कोशिश करें कि अपना इंट्रोडक्शन आप इंग्लिश में ही दें, इससे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट इंटरव्यूअर पर पड़ता है। इंट्रोडक्शन जो है आपका वो सिस्टमेटिक वे में हो, ठीक है। जब आप इंट्रोडक्शन दें तो चेहरे पर हल्की स्माइल बनाए रखें, ये आपके कॉन्फिडेंस को दिखाती है, ठीक है, और ये पॉजिटिव इम्पैक्ट डालती है। आपको पूरे interview के दौरान आई कांटेक्ट बनाए रखना है। अगर interview में एक से ज़्यादा लोग हैं, ठीक है, तो आपको इक्वल तरीके से सभी को देखना है। ऐसा नहीं कि आप एक ही आदमी को फोकस करें, इससे बाकी के जो interview पैनल में लोग होते हैं उनको लगता है कि आदमी हमको अवॉइड कर रहा है। इसीलिए अगर दो या तीन लोग हैं तो आप उनको बराबर देखते रहिए। और आपको जो सेल्फ इंट्रोडक्शन देना है वो कैसे देना है, तो मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे देना है। सबसे पहले आपको विश करना है, गुड मॉर्निंग सर या मैडम जो भी हैं, गुड मॉर्निंग है तो गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून है आफ्टरनून, जो भी है। इसके बाद आपको सबसे पहले बोलना है, first of all thank you for giving me this opportunity to introduce myself. आपको इसमें क्या करना है, माय नेम इज़, आपको अपना पूरा नाम बोलना है। फॉर एन एग्जाम्पल मैं अगर अपना नाम बोलूँगा, my name is Prashant Kumar Singh, I am basically from Sultanpur, Uttar Pradesh. I did my M Pharm from the Babu Banarsi Das National Institute of Technology and Management, Lucknow, that is affiliated to UPTU University. I did my B Pharm from APTCI Agra, affiliated to UPTU University. आप इसमें अपना स्कूलिंग भी बोल सकते हैं अगर बोलना है, I did my schooling from so and so college. अब आपको क्या करना है, इसमें आपको आपका स्ट्रेंथ बताना है। For an example, my strength are I am self motivated, hard working, discipline person, my hobbies reading book, spiritual books, cooking, listening music. इसके बाद आपको बोलना है that's all about me, thank you very much sir. इतना कह के आपको अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन क्लोज कर देना है। अब आपने जो ये अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन दिया, इस पूरे इंट्रोडक्शन के दौरान आपको कॉन्फिडेंट दिखना है, घबराना बिल्कुल भी नहीं है, नर्वस नहीं होना है। कभी-कभी क्या होता है कि जैसे किसी ने पूछ लिया tell me about yourself, तो बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं, कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो घबरा जाते हैं, वो नर्वस हो जाते हैं, तो ठीक है, तो ये फिर वो बता नहीं पाते। अगर आप अपने बारे में नहीं बता पाओगे इंटरव्यूअर को तो इसका क्या होगा, इसका निगेटिव इम्पैक्ट इंटरव्यूअर पर जाएगा। तो इंटरव्यूअर यही सोचेगा कि भाई ये अपने बारे में नहीं बता पा रहा तो ये आगे क्या परफॉर्म करेगा, ये कम्युनिकेट कैसे करेगा लोगों से। तो सबसे अच्छी अच्छा ये है कि जब आप interview के लिए जाएँ तो अपना जो सेल्फ इंट्रोडक्शन है वो आपको पेपर पर लिख के आपको बिल्कुल रट लेना है, पूरा का पूरा रट लेना है, बिना रुके आपको पूरा इंट्रोडक्शन एक बार में देना है।
अब दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है? अब दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि why do you why do you want to do job, आप नौकरी क्यों करना चाहते हैं? ये डिपेंड करता है कि कंपनी कैसी है तो ही पूछा जाता है। अगर बड़ी कंपनी है, एमएनसी कंपनी है, अगर एचआर भी इंटरव्यूअर के साथ बैठा है तो कभी-कभी वो ये क्वेश्चन पूछ लेता है। तो इस केस में बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि नहीं सर मुझे जॉब की ज़रूरत है, मैं बहुत मुझे घर को घर के लोगों को सपोर्ट करना है, मैं बहुत गरीब हूँ, मुझे जॉब की ज़रूरत है। आपको इस टाइप का आंसर बिल्कुल नहीं देना है, ठीक है। आपको एक स्मार्ट आंसर देना है, जैसे कि मेरी एज और क्वालिफिकेशन इस लेवल पर आ गई है कि मुझे लगता है कि मुझे अपना कैरियर अब स्टार्ट कर देना चाहिए, इसीलिए मैं ये नौकरी करना चाहता हूँ। ये एक स्मार्ट जवाब है। इसमें आपको आप के आंसर से कहीं नहीं लग रहा कि आप गरीब हैं, आपको जॉब की ज़रूरत है, आपके घर के लोगों को सपोर्ट करना है, इसमें से कहीं भी ऐसा कुछ रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा। तो आपको सिंपल यही जवाब देना है कि मेरी एज और क्वालिफिकेशन इस लेवल पर आ गई है, मुझे लगता है कि मुझे अब अपना कैरियर स्टार्ट कर देना चाहिए, इसीलिए मुझे ये नौकरी करनी है। अब अगला क्वेश्चन क्या हो सकता है? Tell me something about company. आप जिस कंपनी में interview के लिए गए हैं वो पूछेगा कि भाई आप कंपनी के बारे में क्या जानते हैं, इस कंपनी के बारे में आप कुछ बताइए मुझे। तो इसलिए मैंने पहले ही बोला कि आपको उस कंपनी के बारे में सब कुछ पढ़ के जाना है, ठीक है। अब ये इंटरव्यूअर ये क्वेश्चन क्यों पूछता पूछता है? इंटरव्यूअर ये क्वेश्चन इसलिए पूछता है कि वह चेक करता है कि आप कंपनी के बारे में कितना जानते हैं। आपको कंपनी के बारे में पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, जैसे कि कंपनी का स्टेप कंपनी कब स्टेब्लिश हुई, किन किन सेगमेंट्स में डील करती है, डोमेस्टिक है कि रेगुलेटरी है, कौन कौन से प्रोडक्ट हैं, कौन से अवार्ड मिले कंपनी को, ठीक है, कंपनी का चेयरमैन कौन है, फाउंडर कौन था, नंबर ऑफ प्लांट, कितने प्लांट हैं, कहाँ कहाँ पे प्लांट हैं, इनके चैंपियन प्रोडक्ट कौन से हैं। ये सारी जानकारी आपको कंपनी की वेबसाइट से बहुत ही आसानी से मिल जाएगी और ये आपको पहले से याद करके जाना है। और जब आप कंपनी के बारे में पूरी जानकारी देंगे तो इंटरव्यूअर के ऊपर इसका बहुत काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है। उसको लगता है कि ये बंदा पूरी प्रिपरेशन करके आया है और जो आपके सिलेक्शन के चांसेस चांसेस को बढ़ा बढ़ा सकता है। अब क्या है कि जब आप interview दे रहे हैं तो आपका बोलने का तरीका न तो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होना चाहिए, न बहुत ज़्यादा एकदम डाउन होना चाहिए। मतलब बहुत तेज़ी तेज़ी से भी आपको नहीं बोलना है और बहुत लो आवाज़ में भी नहीं बोलना है। अगर आप बहुत तेज़ी से बोलेंगे, चिल्ला के बोलेंगे तो इंटरव्यूअर को लगेगा अरे इस बंदे में एटिकेट्स नहीं है, मैनर नहीं है। और काफ़ी लो बोलेंगे तो उसको लगेगा यार बंदा बड़ा स्लो है, हो सकता है उसको कुछ बीमारी हो, ठीक है। तो आपकी आपकी जो साउंड है ना, उसको आपको क्या करना है, एक सिस्टमेटिक वे में रखना है। ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ हो ना बहुत ज़्यादा धीमी हो, एक नॉर्मल आवाज़ में आपको अपना पूरा interview देना है। और interview के दौरान आपको फॉर्मल या प्रोफेशनल वे में बिहेव करना है।
interview के दौरान आपको रिस्पेक्टफुल मैनर में बात करनी है। interview इंटरव्यूअर को आपको पूरी रिस्पेक्ट देनी है। interview इंटरव्यूअर को कभी नहीं लगना चाहिए कि आप उसको रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हैं। जैसे कि उसने कोई प्रश्न पूछा और आपको नहीं आता तो आपको ऐसा नहीं बोलना है, हाँ सर मुझे नहीं आता, मैं पढ़कर नहीं आया। इस केस में आपका interview वहीं समाप्त हो जाएगा। इंटरव्यूअर को लगेगा ये बंदा मुझे अभी interview के दौरान रिस्पेक्ट नहीं दे रहा है तो ये आगे क्या रिस्पेक्ट देगा। interview के दौरान आपको हर क्वेश्चन को बहुत ध्यान से सुनना है। अगर आपको समझ में नहीं आता तो आप सॉरी सर कह के उनको बोल सकते हैं कि सॉरी सर एक बार और रिपीट कर दीजिए, ठीक है। उसके रिपीट करने के बाद आप अपना जवाब दीजिए। अगर आपको जवाब आता है तो आप आंसर को, क्वेश्चन के आंसर को सिस्टमेटिक वे में दीजिए। अगर आपको उसका आंसर नहीं आता है तो सॉरी सर बोल सकते हैं, या ये भी बोल सकते हैं sorry sir I can not recall it, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब interview के टाइम पे मैंने बहुत सारे ऐसे लड़कों को देखा है कि बहुत ही नर्वस हो जाते हैं। वो नर्वस हो जाते हैं और नर्वस होने के बाद क्या होता है, वो interview में परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। अब अब नर्वस क्यों होना भाई? आपने पढ़ाई की है, आपने चार साल बी फार्म किया है, D फार्म किया है, एम फार्म किया है, तो आपने जो पढ़ा है आपको उस पर कॉन्फिडेंट रहना है, ठीक है। और आपको इतना कॉन्फिडेंट रहना है कि आपको ये लगे कि जो भी मैं पढ़ा हूँ अगर उससे जो भी क्वेश्चन आएगा मैं उसका सटीक जवाब दे पाऊँगा। और जो आपने नहीं पढ़ा है अगर उससे क्वेश्चन आता भी है तो आप उसको सॉरी सर बोल के मना कर सकते हैं कि सर मुझे ये नहीं आता है, I can not recall it. या फिर आप खुद जो पढ़ कर आए हैं उसके बारे में बोल दीजिए। जैसे आप बोल सकते हैं कि सर मैं टेबलेट पढ़ के आया हूँ, सर मैं एच पी एल सी पढ़ के आया हूँ, मैं कैप्सूल पढ़ के आया हूँ, ठीक है। तो ये अच्छा रहता है। नहीं तो क्या होगा, इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन पूछता जाएगा, पूछता जाएगा, पूछता जाएगा, आप उसको sorry sir, sorry sir, sorry sir कहते जाएंगे। अंत में ये होगा कि इंटरव्यूअर आपका, आप, आप इंटरव्यूअर आपको interview से आउट कर देगा। लेकिन अगर आप उसको सामने से ये बोल देते हैं कि सर मैं टैबलेट पढ़ के आया हूँ, सर मैं कैप्सूल पढ़ कर आया हूँ, तो इंटरव्यूअर हो सकता है कि उससे फिर वो क्वेश्चंस पूछे, उसकी इसमें आप क्या है, आप आंसर बता देंगे। आप आखिर पढ़ के आए हैं, आप टैबलेट पढ़ के आए हैं, कैप्सूल पढ़ के आए हैं, अगर इंटरव्यूअर उससे क्वेश्चन पूछेगा तो आप उसका आंसर आसानी से दे देंगे और आपके सिलेक्शन, इससे आपका सिलेक्शन भी हो सकता है। बहुत सारे interview हम लोगों ने भी लिए हैं, उस केस में क्या होता है, सामने से बंदा बोलता है सर मैं ये पढ़ के आया हूँ, तो फिर हम लोग उससे क्वेश्चन पूछते हैं। फिर हम लोग सामने से पूछ लेते हैं, fresher है कि भाई आप क्या पढ़ के आए हो, वो बोलता है मैं ये पढ़ के आया हूँ, तो हम लोग उस पर्टिकुलर उसी चीज़ से फिर उससे क्वेश्चन पूछते हैं। अगर उसने जवाब दे दिया तो उसका सिलेक्शन हो जाता है।
अब कभी-कभी क्या होता है, interview ख़त्म होने के बाद जो मैनेजर होता है वो ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई आपका जो interview था वो मेरे हिसाब से सही नहीं हुआ, ठीक है, या फिर आपका जो जवाब था वो मेरे मेरे हिसाब से सही नहीं था। तो यहाँ पर वो आपका क्या, आपके कॉन्फिडेंस को चेक करने के लिए वो बोलता है। तो इस केस में आपको कुछ ऐसा जवाब देना है कि सर मैं अपनी मेहनत से आपको अच्छे से अच्छे रिजल्ट ला कर दूंगा और जिन प्रश्नों का जवाब मैं नहीं दे पाया उसको कंपनी में सारे डाउट क्लियर करके और भी अच्छा डेवलपमेंट करूंगा, ठीक है। अब हो गया। अब क्या होता है टेक्निकल राउंड। टेक्निकल राउंड में उस पर्टिकुलर फील्ड, जिस फील्ड में आप लोग गए हैं, मतलब जिस एरिया के लिए, अगर प्रोडक्शन में गए हैं तो प्रोडक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसमें टैबलेट, कैप्सूल, उसमें ग्रेनुलेशन, कंप्रेशन, कोटिंग, कैप्सूल, ठीक है। पैकेजिंग के लिए गए हैं तो पैकेजिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वालिटी एश्योरेंस के लिए गए हैं, क्वालिटी एश्योरेंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वालिटी कंट्रोल के लिए गए हैं तो क्वालिटी कंट्रोल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बट ये जो टेक्निकल राउंड है इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना रहा हूँ हर डिपार्टमेंट वाइज कि क्या क्या टेक्निकल राउंड में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, प्रोडक्शन में, क्वालिटी एश्योरेंस में, क्वालिटी कंट्रोल में, ठीक है, पैकेजिंग के लिए। इसके लिए मैं हर एक टॉपिक के लिए, हर एक डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग वीडियो अपने चैनल पे अपडेट करूंगा, जो कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। अब ये सब होने के बाद जो बड़ी कंपनियां हैं जैसे एमएनसी हैं, तो उसमें क्या होता है, दो तीन लोगों का पैनल होता है, तो उस वहाँ के साथ एचआर भी रहता है। तो कभी-कभी क्या कहता है, एचआर पूछ लेता है why should I hire you, मैं आपको क्यों लूँ। तो इस केस में क्या होता है, बहुत सारे लड़के होते हैं नर्वस हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, आजू बाजू देखने लगते हैं, अरे यार इसमें क्या जवाब दूँ मैं। तो, तो वो बोलते हैं सर मुझे जॉब की ज़रूरत है, ठीक है दे दो मुझे, मेरी आर्थिक, मेरी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं है। तो ये सब चीज़ें आपको नहीं बोलनी है, आपको एक स्मार्ट जवाब देना है। सर इस जॉब के लिए जो क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है और स्किल की ज़रूरत है वो उसमें, वो मुझ में है। मतलब जो जिस जॉब के लिए मैं interview देने आया हूँ उसके लिए जो रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन और स्किल है वो मुझ में है, और मैं इस जॉब को जी जान से कड़ी मेहनत के साथ करूँगा, तो मुझे लगता है आपको हायर कर लेना चाहिए। ये एक स्मार्ट जवाब है। भाई मेरी क्वालिफिकेशन और स्किल्स मैच करती है तभी तो एचआर ने मुझे कॉल करके interview के लिए बुलाया है ना। तो मुझे वही बोलना है कि मेरी क्वालिफिकेशन और स्किल्स इस जॉब के लिए जो रिक्वायरमेंट है उससे मैच करती है, और मैं इस, और मैं इस जॉब को जी जान से बहुत मेहनत के साथ करूँगा, इसलिए मुझे लगता है कि आपको मुझे हायर कर लेना चाहिए। अब इसके बाद क्या होता है कि आपका interview एक का राउंड वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। इसके बाद जो भी कैंडिडेट्स होते हैं उनको बाहर वेट करने के लिए कहा जाता है, थोड़ी देर के बाद एचआर सभी लोगों से बात करता है, बट अब जिनका सिलेक्शन हो गया उनका तो ठीक है, बट जिनका नहीं हुआ है तो एचआर क्या करता है, डायरेक्ट मना नहीं करता, ठीक है। वो बाहर जाएगा, कैंडिडेट्स के नाम लेगा, candidate A, candidate B, candidate C, candidate D, उनको बोलेगा कि आपका interview अच्छा हुआ, आप लोग घर जाइए, हम आपको कॉल करेंगे, ठीक है। तो इस केस में आपको समझ लेना चाहिए कि जिनको ये बोला जाता है कि आप जाइए हम आपको कॉल करेंगे, आप हमारे कॉल का वेट कीजिएगा, मतलब उन लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ, एट प्रेजेंट उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। हो सकता है कि वो शॉर्टलिस्ट करके रख लिए गए हों, बट एट प्रेजेंट उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। ये एचआर का, एचआर का उस कैंडिडेट को घर भेजने का तरीका था, क्योंकि वो डायरेक्ट फेस पे मना नहीं करेंगे कि हो सकता है कैंडिडेट कैसा रिएक्ट करे, इसीलिए वो लोग ऐसा बोल के घर भेज देते हैं। अब बाकी जिनका नाम नहीं लिया गया है, मतलब वो उस राउंड तक क्वालिफाई हैं। अब उनके लिए अगला जो राउंड होता है वो होता है how much salary do you expect, ठीक है। अब इस केस में क्या है कि आपको कितनी सैलरी चाहिए, जैसे fresher के केस में है, जो बड़ी कंपनियां हैं, एमएनसी कंपनियां हैं, वहाँ पे fresher का पे स्केल फिक्स होता है, उसमें कोई बार्गेनिंग नहीं होती, तो सीधे सीधे जो आपका पे स्केल फिक्स है उस पर आपका अपॉइंटमेंट हो जाता है, आपको वही सैलरी मिलती है। बट एक्सपीरियंस के केस में क्या है, उस केस में निगोशिएशन होता है। निगोशिएशन सपोज that मैंने तीस परसेंट राइज मांगा है मेरी करंट सैलरी से, कंपनी बोलती है नहीं आप पंद्रह परसेंट ले लो। अब इसके पहले के जो स्टेजेस हैं उसमें आप आर्गूमेंट नहीं कर सकते, बट हाँ सैलरी के केस में अगर आप एक्सपीरियंस हो तो आप आर्गूमेंट कर सकते हैं, बट वो भी एक प्रोफेशनल मैनर में होना चाहिए। एचआर बोलता आप पंद्रह परसेंट ले लो, तो आप उनको बोल सकते हैं कि नहीं सर मेरा इंक्रीमेंट ड्यू है, मैं पंद्रह परसेंट नहीं ले सकता, मैं पच्चीस परसेंट एटलीस्ट मिनिमम आ पाऊँगा। फिर एचआर भी कुछ निगोशिएट करता, अच्छा ठीक है बाईस परसेंट ले लो। तीन निगोशिएशन चलती है, जिस पॉइंट्स पे उन दोनों का एग्रीमेंट हो जाता है फिर वो हाइक जो है वो फाइनल हो जाता है। अब छोटी कंपनियां जहाँ पे कोई पे स्केल फिक्स नहीं होता, उस केस में fresher के केस में भी निगोशिएशन होता है। फॉर एग्जांपल आपने वो आपसे बोलता है कि नहीं आपको कितनी सैलरी चाहिए, आपने बोला सपोज that मुझे बीस हज़ार चाहिए, ट्वेंटी थाउजेंड चाहिए। वो बोलता है कि नहीं हम फिफ्टीन थाउजेंड ही दे पाएंगे या फिर हम दस हज़ार ही दे पाएंगे। तो फिर आपको उनको बोलना चाहिए नहीं सर एटलीस्ट फिफ्टीन चाहिए। तो ऐसा करके बार्गेनिंग होता है और एक पॉइंट पे आने के बाद वह म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से वो पैकेज फाइनल हो जाता है।
इसके साथ फिर क्या होता है, आपका interview जो होता है वो interview एंड हो जाता है। एचआर उसी दिन या अगले दिन जो कैंडिडेट सेलेक्ट हैं उनको ऑफर लेटर भेजता है। उस ऑफर लेटर में आपका पैकेज, आपका ज्वाइनिंग डेट, ठीक है, आपका रिक्वायर्ड मेडिकल टेस्ट और जो भी ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ होती है वो मेंशन होती है। अब फार्मा में क्या है, फार्मा में काम करने के लिए आपको मेडिकली फिट होना चाहिए। ज्वाइनिंग से पहले सारी कंपनियों का एक डेफिनेट मेडिकल टेस्ट होता है, पहले कंपनियाँ लोग करा लेती हैं। फॉर एन एग्जांपल जैसे सिफेलोस्पोरिन ब्लॉक है या ये है, अगर आप पेनिसिलिन सेंसिटिव हैं तो आपको उस ब्लॉक में नहीं रखा जाता, आपकी लाइफ जो है वो खतरे में आ सकती है। तो मेडिकल टेस्ट होगा, जो प्रिस्क्राइब्ड मेडिकल फॉर्मेट्स हैं, कंपनी के डॉक्टर्स होते हैं, उनकी डॉक्टरों की एक टीम होती है, तो जो भी टेस्ट रिक्वायर्ड है वो टेस्ट आपको कराने और वो टेस्ट पास होनी चाहिए तो ही आपकी ज्वाइनिंग होगी, ठीक है। ऑफर लेटर मिलने के बाद आपको सारे मेडिकल टेस्ट करा आपको करा के भेजने हैं या फिर ज्वाइनिंग के टाइम पे करा लेना है, बट ज्वाइनिंग से पहले आपका मेडिकल टेस्ट होना चाहिए। इसका जो भी एक्सपेंसेस होता है वो कंपनी बियर करती है। आपका जब मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट आप भेजेंगे वो ओके होगी डॉक्टर के थ्रू, उसके बाद फिर आप उस डेट को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये पूरी प्रोसेस थी interview का प्रिपरेशन कैसे करना है आपको और क्या प्रोसेस होती है pharmaceutical industry में fresher as well as experience के लिए। एक्सपीरियंस के लिए थोड़ा सा चेंज रहेगा बट फ्लो यही रहता है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके लिए ये जो फ्रेशर्स हैं उनके लिए हेल्पफुल होगा। तो जॉब के लिए जो भी अभी डे बाय डे जॉब आती हैं कंपनियों में, उसको मैं अपने चैनल पे अपडेट करता हूँ। अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। जो भी जॉब्स आती हैं उनको मैं पोस्ट करता हूँ, वहाँ पे क्लिक करके आप अपना रिज्यूम जो है वो ड्रॉप कर सकते हैं। तो अगला जो वीडियो है वो है interview preparation for production department. जैसा कि मैंने आपको बोला था कि जो कोर राउंड होता है, टेक्निकल राउंड होता है, उसमें क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो मैं डिपार्टमेंट वाइज वो सारे के सारे क्वेश्चंस को अपडेट करूंगा। तो सबसे पहले मैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के बारे में एक वीडियो बनाऊंगा कि उसमें कोर क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, रिलेटेड कोर या फिर टेक्निकल राउंड में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले मैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट कवर करूंगा, उसके बाद क्वालिटी एश्योरेंस, फिर क्वालिटी कंट्रोल, फिर पैकेजिंग। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you very much.